Hey guys, welcome to my channel the Preeti corners. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ ये बिहारी स्टाइल मटन ग्रेवी की रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बिल्कुल देसी स्टाइल बिहारी स्टाइल बनाना बनाएंगे मिट्टी के चूल्हे पर। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। सबसे पहले हम अपने कढ़ाई में तेल डालेंगे, सरसों का तेल पाँच बड़ी चम्मच। उसके बाद हम मटन को तेल, हल्दी पाउडर और अदरक लहसुन का पेस्ट से हम मैरिनेट करके एक घंटे के लिए छोड़ देंगे, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। फिर हम इसमें सूखी लाल मिर्च, गरम मसाले पाउडर, गरम मसाला, खड़ा गरम मसाला है उसे मैं ग्राइंड की हूँ, और ये हींग का पाउडर है। इन सभी चीज़ों को तेल में डाल देंगे। चटकने के बाद हम चार बड़े प्याज को वेजिस में काट कर इसमें डालेंगे और दो से तीन तेज पत्ते को डालकर इसे लगातार आपको भुनते रहना है। इस बिहारी स्टाइल मटन को बनाने में सारा राज यहाँ पर इसे अच्छे से भुनना ही है। सभी चीज़ों को अच्छे से भुनोगे तो उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। प्याज को मैं यहाँ लगातार भुन रही हूँ, बिल्कुल भी इसे जलाना नहीं है, ओवर कुक नहीं करना है। जब प्याज का थोड़ा सा गोल्डन सा कलर आ जाए, देखिए कुछ इस तरह से, फिर हम इसमें अपने मटन को, मैरिनेट किया हुआ मटन को ऐड कर देंगे। मैं यहाँ ढाई के जी मटन ली हूँ, आप जैसा लो वैसा ही क्वांटिटी के अकॉर्डिंग आप सब कुछ इसमें डालो। फिर हम मटन को डालने के बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक डालने पर इस टाइम ही नमक आपको डालना है क्योंकि कुकिंग प्रोसेस इसका फास्ट होगा थोड़ा सा। नमक डालने के बाद आपको इसे फिर से भूनना है छः से सात मिनट तक, बिल्कुल भी इसे छोड़ना नहीं है, आपको यहाँ भूनते ही रहना है, नहीं तो नीचे से चिपक सकती है ये। आगे बढ़ने से पहले मेरी ये वीडियोस आपके लिए ज़रा भी हेल्पफुल रह रही हो तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ मेरी वीडियोस को शेयर कर दो और वो बेल आइकन को ज़रूर हिट करना ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। अब थोड़ा सा मटन का कलर जब चेंज हो जाए, तेल बिल्कुल छोड़ दे, फिर अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें ज़्यादा डालना है यहाँ पर, तीन से चार चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी डाल देने के बाद फिर हम इसे अच्छे से भूनेंगे। हल्दी डालने के बाद आपका मटन थोड़ा सा चिपकने का डर रहता है, इसलिए आपको बहुत ही ध्यान से इसे भूनते रहना है। यहाँ सारा टेस्ट इसमें आपको मटन को अच्छे से बिल्कुल पेशेंस रख के आपको इसे बनाना है, भुनना है, तभी इसका टेस्ट आएगा। अब थोड़ा-थोड़ा आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं अगर मटन अगर चिपक रही हो आपका कढ़ाई से, तो फिर पानी डालिए और फिर इसे भुनिए। फिर अब हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। ये बिल्कुल फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट है। मैं यहाँ एक कटोरी भरकर अदरक लहसुन इसमें डाल रही हूँ। इसमें ज़्यादा जाती है। और ये सूखी मसाले हैं कुछ, जीरा और काली मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। जीरा और काली मिर्च का पाउडर है यहाँ तीन बड़ी चम्मच और लाल मिर्च का पाउडर है यहाँ एक बड़ी चम्मच। आप लाल मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो, अगर आपको कम तीखा पसंद हो तो। अदरक लहसुन डालने के बाद हम इसमें पानी डालकर थोड़ा सा फिर से इसे आपको भुनना है अच्छे से। फिर से आप इसमें पानी डालते रहिए और इसे भुनते रहिए और जब तक अच्छे से तेल इसका छोड़ ना दे, आपको इसे भुनना है फिर से चार से पाँच मिनट तक अच्छे से। ध्यान रखिए कि बिल्कुल भी मसाले चिपकने नहीं चाहिए। फिर अब हम इसमें डाल देंगे वो जीरा और काली मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। फिर अब हम इसमें पानी डालेंगे और फिर इसे आपको भुनना है। फाइनली लास्ट छः से सात मिनट तक अच्छे से पानी डालते रहिए और भूनते रहिए। हमारी bihari style mutton curry का यही राज है कि इसमें कोई टमाटर, दही वगैरह कोई भी एक्स्ट्रा मसाले नहीं जा, जाते हैं और बहुत ही कुछ मसालों के साथ ही ये बहुत ही टेस्टी और यमी बनकर रेडी होती है। फिर हमारा मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें एकदम मटन के ऊपर तक पानी डालकर आपको इसे छोड़ देना है लगभग 40 टू 45 मिनट तक इसे कुक होने के लिए, ताकि मटन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। देखिए ये एकदम बॉयल हो रहा है अच्छे से। पानी अगर कम हो जाए बीच में तो आप इसे फिर से डा, पानी डालिए और अच्छे से कुक होने दीजिए। एकदम कोई कवर नहीं करना है आपको बर्तन वर्तन, अच्छे से ऐसे ही खुले में कुक होने दीजिए। बहुत ही टेस्टी बनेगी फिर आपकी ये मटन ग्रेवी। बीच बीच में आपको स्टर करते रहना है ताकि नीचे से चिपक ना जाए मटन हमारा। और ये ग्रेवी आपका जब जितना मर्जी हो आपको वैसा ग्रेवी रखिए। मैं इस स्टेज पर कुकिंग प्रोसेस बंद कर चुकी हूँ और हमारा ये मटन ग्रेवी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनकर रेडी हो चुकी है। आप चाहो तो लास्ट में फिर से गरम मसाला पाउडर डालकर डाल सकते हो। मैं यहाँ सूखी गरम मसाला तेल में ही पहले मैं डाल चुकी थी, इसलिए मैं फिर से नहीं डाल रही हूँ। ऐसे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और मटन को आपको स्पैचुला या कोई चम्मच से चेक कर लेना है कि सॉफ्ट हुआ है कि नहीं अच्छे से। मेरा ये मटन 45 मिनट्स में बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका था और आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा यम्मी बनकर रेडी हुई है। आप इसे ज़रूर अपने घर पर बनाकर ट्राई करें, ये बहुत ही यम्मी बनेगी। बिल्कुल मेरे बताए रेसिपी से आप बनाइए, बहुत ही यम्मी लगेगी। और इसे आप अपने घर पर चावल या रोटी के साथ गर्मा गर्म सर्व करिए।
मेरी ये रेसिपी आपके लिए ज़रा भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ प्ले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आप सबके साथ ऐसी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then guys, bye bye and take care.